आज दस अप्रैल अठारह सौ पंद्रह है और बस कुछ ही देर में सूरज गायब होने वाला है। आज के इंडोनेशिया के एक आइलैंड पर माउंट टम्बोरा इतनी जोर से फटा कि उसकी आवाज दो हज़ार किलोमीटर तक सुनाई दी। उसके फटने से निकली सल्फर वाली भाप और राख आसमान में हजारों मीटर ऊपर उठी, जिससे कालिख और बिजली के काले तूफानी बादल बने। इस विस्फोट को इतिहास के सबसे बड़े विस्फोट का दर्जा मिला, पर फिलहाल इसका असर अभी बस शुरू हुआ है। हवा में ऊपर उठने की वजह से टम्बोरा से निकली गैसेस दुनिया भर में फैली, जिसकी वजह से सूरज लगभग एक साल तक छिपा रहा। अठारह सौ सोलह के धुंधले आसमान और ठंडे मौसम की वजह से फसलें बर्बाद हो गईं, जिससे धरती के पूरे उत्तरी हिस्से में अकाल पड़ा। कई देशों में महामारी फैली। कलाकारों ने इस भयंकर समय को अपनी कलाकृतियों में भयानक रूप से दर्शाया। साल भर गर्मी का मौसम आया ही नहीं। ये इंसानों के इतिहास का एक सबसे बुरा दौर था। लेकिन आज के कुछ रिसर्चर्स इसे दोहराने के तरीके क्यों ढूंढ रहे हैं? कोई भी उस अकाल और महामारी को दोबारा झेलना नहीं चाहेगा, पर कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि सल्फर के बादल से सूरज को ढकने से शायद ग्लोबल वार्मिंग का असर थोड़ा कम किया जा सकता है। जियोइंजीनियरिंग के तहत ऐसे कई तरीके सामने आए हैं जिनमें धरती के नेचुरल सिस्टम में जानबूझकर छेड़छाड़ करके क्लाइमेट चेंज को नियंत्रित किया जा सकता है। अलग अलग नेचुरल सिस्टम्स के लिए अलग अलग सुझाव हैं। कोई भी प्रोजेक्ट जिसमें सूरज की रोशनी को ब्लॉक करके धरती को ठंडा रखने की कोशिश की जाए, वो एक तरह का सोलर रेडिएशन मैनेजमेंट होगा। इनमें कुछ आइडियाज तो बहुत ही बड़े स्केल के हैं, जैसे कि ज्वालामुखी के बादल से सूरज की रोशनी को रोकना या फिर पृथ्वी के ऑर्बिट में बड़ी सी छतरी लगाना। पर कुछ छोटे उपाय भी हैं जिनमें नेचुरल तरीके इस्तेमाल होंगे, जैसे कि समुद्री बादलों का आकार बढ़ाना या सूरज की रोशनी रिफ्लेक्ट करने के लिए जमीन पर बड़े बड़े सफेद इलाके बनाना। इनमें से कई सुनने में बड़े अजीब लगते हैं, पर टम्बोरा के विस्फोट जैसी कुछ प्राकृतिक घटनाओं की वजह से लगता है कि इनसे काम बन सकता है। साइंटिस्ट्स जानते हैं कि ज्वालामुखी विस्फोट से कई बार मौसम ठंडा हुआ है। उन्नीस सौ इक्यानवे में पिनाटुबो का विस्फोट हो या अठारह सौ तिरासी का क्रेकाटोआ का विस्फोट, दोनों ने लगभग एक साल के लिए दुनिया भर का तापमान कम से कम आधा डिग्री सेल्सियस कम किया था। इन तरीकों से दुनिया भर का तापमान तेजी से कम हो सकता है, पर यह बेहद खतरनाक है।
धरती पर सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा है। छोटे छोटे बदलाव ना जाने कहां कहां कितने अनजान नतीजे लेकर आए। हमें पता है कि कम तापमान से बरसात, मौसमी घटनाओं और जलवायु पर असर पड़ेगा, लेकिन सबसे एडवांस कंप्यूटर मॉडल भी ये बता नहीं सकते कि कौन सा असर कहां और कैसे पड़ेगा। एक देश में कम सोलर रेडिएशन दूसरे देश की आपदा बन सकती है, वहां का मौसम बिगाड़ सकती है, फसलें बर्बाद हो सकती हैं, जैसी टम्बोरा के फटने से हुई थीं। ये तरीके धरती को बिना नुकसान पहुंचाए उसे ठंडा कर सकते हैं, पर कम सोलर रेडिएशन से ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार ग्रीन हाउस गैसेस कम नहीं होंगी। ये सभी उपाय बस बैंड एड की तरह हैं, जिन्हें दुनिया को बस तब तक लगाए रखना होगा जब तक हम हवा से कार्बन डाइऑक्साइड घटाने का कोई कारगर तरीका नहीं ढूंढ लेते। लेकिन अगर हमने समय से पहले ये बैंड एड्स निकाल दिए तो दुनिया भर का तापमान दोबारा इतनी तेजी से बढ़ेगा कि सहन करना नामुमकिन हो जाएगा। इन सब वजहों से सोलर रेडिएशन को कम करना खतरनाक है। आज छोटे स्तर के एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, जैसे समुद्री बादलों का आकार बढ़ाकर ग्रेट बैरियर रीफ को ज्यादा गर्मी और ब्लीचिंग से बचाना। ज्यादातर वैज्ञानिक मानते हैं कि हमें सबसे पहले एमिशन कम करने और कार्बन डाइऑक्साइड कम करने पर ध्यान देना चाहिए, पर इन खतरनाक तरीकों पर भी रिसर्च करते रहना जरूरी है। मुश्किल समय में मुश्किल कदम उठाने पड़ते हैं। हो सकता है कि भविष्य में यही खतरनाक तरीके हमारी आखिरी उम्मीद बने। कुछ उपाय इतने आसान हैं कि उन्हें कोई भी अंजाम दे सकता है, कोई बुरे इरादों वाला मालामाल बदमाश भी। इसलिए बिना सरकारी मंजूरी के जियो इंजीनियरिंग करने वालों के लिए सतर्क रहना होगा, पर जियो इंजीनियरिंग के प्रभावों की जांच करना शायद ज्यादा जरूरी इसलिए है क्योंकि कुछ लोग बड़े स्तर पर आज भी एटमॉस्फेयर से छेड़छाड़ कर रहे हैं। एक तरीके से क्लाइमेट चेंज भी एक जियो इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट ही तो है, जो सदियों से जलते फॉसिल फ्यूल के एमिशंस से अनजाने में शुरू हुआ। जब तक हम इस एमिशन को रोकने और हवा से कार्बन डाइऑक्साइड कम करने का तरीका नहीं ढूंढते, गर्मियों का प्रकोप बढ़ता जाएगा। हमारे पास दुनिया को बचाने के लिए टूल्स और जानकारी है, लेकिन अगला कदम क्या है? ed dot ted dot com slash earth school पर एक रोड मैप है जिसे आप फॉलो कर सकते हैं और कुछ ठोस कदम उठाकर आप बदलाव ला सकते हैं।